दीटापुर में राश्टे हिंदू शेर सेना की अध्यक्षिया विकास हिंदू ने फलो के ठेलो पर लगाये नेम प्लेट अने लोगों से भी की अपी उत्रप्रदेश के मुरादबाद में हिंदू युफ्ती को मुस्लिम बनने के लिए ब्रेनवाश करने की आरोपी महिला पर मुकदमा दर्ज हुआ हिंदू संगठन की युफ्तियों ने लगाया अकाडमी प्रबंधन पर आरोप उत्रपदेश के फिरोजाबाद में भीशन सड़क हाथसा हुआ खड़े ट्रक से टकराई डबल डेकर बस हाथसे में तीन की मौथ 45 से ज़ादा ल्यात्री जख्मी घायलों को पहुचना आई अस्पता पिरोजाबाद चड़क हाथसे बड़ सीयम योगी ने लिया संग्यार मृतिकों के परिजनों के प्रती व्यक्त की संवेदना घायलों के समूचित उप्चार के निर्देश दिया आनंदपाल एंकाउंटर में CBI की क्लोजर रिपोर्ट खारिच आनंदपाल का एंकाउंटर करने वाले अधिकारियों पर चलेगा मुकदमा राजस्तान की गैंक्स्टर आनंदपाल का हुआ था एंकाउंटर 24 जून 2017 को हुआ था आनंदपाल का एंकाउंटर सीबियाई ने 2020 में पेश की थी क्लोजर रिपोर्ट आनंदपाल की पतनी राच कवर से क्लोजर रिपोर्ट को किया था उन्होंने चैलेंज दिल्ली में देखा गया चंद्र ग्रहन लंबे समय के बाद दिखा ग्रहन इंडिया गेट इलाके से तस्वीरे सामने आई कोलकता में भी नजर आया शनी चंद्रगहन बंगाल के लावा देश के कई हिस्सों में दिखा ग्रहन दर्भंगा में पुलिस पलगा मारपीट का आरो पिटाई के कारण यूवक की हालत नाजुक हुई मामले की जाच में जुटे आलाधी कारी जौनपूर में जमीनी विवाद को लेकर दो भाईयों में हुई जड़प मारपीट के दौरान एक भाई हुआ बेहोश इलाज के दौरान हुई मौद उत्तरप्रदेश के हमीरपूर में दबंगों ने यूवक को जम कर पीटा पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वाईरल हुआ उत्तरप्रदेश के फ्रोजबाद में होटेल में रंगे हाथों पकड़े गए प्रेमी यूगल यूवती के परिजनों ने दोनों को पकड़ा यूवती के परिजनों ने यूवक को जम कर पीटा यूपी के सितापूर में शराव के नशे में प्रिंसिपल पहुचा स्कूल आंगन बाड़ी कारेकरता और बच्चों से मार पीट की यूपी किसी इतपुर में नौकर ने मालिक के साथ की जाल साजी धोके बाजी से कार के काज़ात कराये अपने नाम मालिक में पुलिस में दर्च करवाई शिकार उत्तरप्रदेश के एटव में पुलिस ने फरार अपराधी को गिरफतार किया, शातिर अपराधी पुलिस को चकमा देकर फरार हुआ उत्तरप्रदेश के राय बरेली में पुलिस ने ब्लाइंड मोडर केस में की गिरफतारी हत्या की 6 आरोपियों को पुलिस ने धर दबोचा बिली पुलिस ने स्पाइडर मैन बनकर रील बनाने वाले युवक को गिरफतार किया कार की बोनट पर रील बना रहा था उत्तरप्रदेश के बदाईयों में नकली नोटों के साथ तीन आरोपी गिरफता, 64000 के नकली नोट और मुबाइल फोन बरामत उत्तरप्रदेश के मेरट में यूपती की हत्या का खुलासा हुआ आपरण के बाद यूपती की हत्या के बाद चेहरे पर डाला गया तेजाब उत्रप्रदेश के बहराइच में दो दिन पहले हुई हत्या का पुलिस ने किया खुलासा, दो दिन पहले बगीचे में मिला था युवक कश्यव उत्रप्रदेश के मैनपूरी में शराबी पती की हत्या करने वाली पत्नी को पुलिस ने की अग्रफता शराबी पती की पीट पीट कर की थी हत्या महराज के पूने में हुआ हाथसा, ट्रांसपार्मर में लगी भी शुनाख, हाथसे में किसी की हतात होनी की फिलाल कोई खाबर नहीं, समयर है ते आख पर पालिया गया खाबू यूपी के चंदौली में बस हाथसे में घायल सिक्षिका और ड्राइवर की हालत गंभीर वारणसी रेफर किया गया उत्रप्रदेश के कुशिनगर में गंडक नदी में छे मचवारे बहे, रेस्क्यू कर तीन मचवारों को बचा गया, नदी में मचली पकड़ने गए थे ये मचवारे उत्रप्रदेश के बहराइच में हाई टेंशन लाइन की चपेट में आने से यूबक की मौत हुई, पेड की छटाई कर रहा था यूबक उत्राखन के हरिदुआर में नहाते हुए यूबक, गंगा नदी में डूबा, गोता खोरों ने यूबक को बचाया भारती सेना मंगोलिया में आयुजित सेने अभ्यास में होगी शामिल, 27 जुलाई से शुरू होगा ये सेने अभ्यास भारती सेना ने जम्मू के बुडवल में विधाले में चात्रों को कम्प्यूटर दी, किसानों के लिए जल संदक्षण और फसल विविधी करण पर जगरुपता फैलाने के उद्देशिये से कम्प्यूटर पाते अमना त्यात्रा के लिए ती त्यात्रों का एक और जथा हुआ रवाना श्रधालों में नजर आया भारी उत्साहा भक्तों ने भोले बाबा के जैकारे लगाये उत्तरप्रदेश के शाजापुर में भारत पवार ने जीता गोल्ड मैडल पवार लिफ्टिंग प्रतियोगिता में गोल्ड जीता रालित्तान के भीलबारा में ECB ने इंस्पेक्टर महेश पारिक का लॉकर खंगाला ACB ने लॉकर से मिली जोल्री की कीमत 37 लाक रुपर बताई उत्तरप्रदेश के संबल में जिलाधिकारी ने दुकानों पर चेकिंग का निर्देश दिया कम तो तॉल मिलने पर कारवाई की चाहेगी सारनपूर में कावडियों की सुविधा के लिए कावड सेवा आप लांच एप की मादम से कावडियों को मिलेगी सारी जानकारी यूपी के गाज़बाद में कावडियों के लिए लगाया गए 25 स्वास्ते शिवर करीब 200 डॉक्टर तैनाथ किये गए उत्तरप्रदेश के गेट नौरा में परिशासन की बड़ी लापरवाही तलाप की सफाई नहीं होने से घरों में गुसा गंदा पानी उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर में भारी बारिश में मकान की चछत गरी चछत गरने से बुजर्ग महिला की मौत हुई अमेरिका में ओरिगॉन के जंगलों में भीशन आग का तांडव देखने को मिला तेज हवाओं की बज़ों से तेजी से बढ़ रही है आग, फाब्रिगेट कर रही है अपना काम कनाड़ा के जंगल में भीशन आग लगी, आस्मान में छाया धोई का गुबार, आग की वज़ा से कई इलाके प्रभावित लोगों को हो रही परिशानी हमारी की जंगल में आग बेकाबू हुई, आस्मान में नज़राद हुए का गुबार, तेजी से पूरे जंगल को आग ले रही अपनी चपेट में लोस अंजलेस के पास लगी भयानक, आग सुचना के बाद मौके पर पहुचका, फाइर ब्रेगेड ने संभाला मोर्चा, आग पर काबू पाने में जुटी थी नेतनियाओं की वाशिंग्टन यात्रा के दोरान प्रदुशनकारियों ने लहराया, फिलिस्तीनी जंडा, गाजा में युद्ध के खलाफ नेतनियाओं की यात्रा निंदा करने के लिए पहुचे थे प्रदुशनकारी तेलवीव में बड़ी संख्या में लोगों ने किया प्रदर्शन बंधकों को लेकर ततकाल समझोती की मांग नेतनियाओं के खलाफ नाराजगी भी जताई मैक्सिको में एक फैक्टरी में हुआ भीशन विस्पोर्ट आग की चपेट में आने से अब तक 6 लोगों की मौत की पुष्टी दो करमचारी भी जखने हुए चीन में भारी बारिश से सडकों पर पानी भरा, कई सडके तूटी, लौंगनान और गांसू की सडकों पर पानी भरा चीन उत्री पश्मी प्रांत में हुई मुस्लाधार बारिश करीब 6,000 लोगों से इलाके को खाली करने के लिए कहा लिए फिलिपीन्स की राजधानी मनीला में बार के कारण हालात हुए खराब, बार और बारिश में करीब 13 लोगों की मौत हुए तैवान में टाइपून, गेमी का कहर सुरक्षय के लिए किये गए तगड़े इंतिजामाद इजवाईल ने गाज़ा के खान यूनिस शेहर पर किया मिसाइल अटाक हमास के कई ठीकारों को तभा किया अमेरिकी राश्ट्पती जो बाइडन का राश्ट्र के नाम संबोधन बोले ये नई पीड़ी को मशाल सौपनी का समय कमला हैरिस को बताया सक्षम नेता और कहा के दाव पर लगी है अमेरिका की आत्मा इजवाईल का समर्थन करने के लिए नेतन याहू ने बाइडन का अभाद जताया वही अपने संबोधन के दोरान प्रदर्शन कर रहे प्रदर्शन कारियों की निंदा भी की इसराइली फीम नेतन आउने युद्ध के लिए मांगा समर्थन आमेरिकी राश्पती बाइडन की तारीफ की चीन दोरे पर आई उकरेंग के वदेश मंत्री दिमित्रो कुरेवो आपको बता दे चीनी वदेश यात्रा पर वांग सीजी से मुलाकात की है दक्षन चीनी शहर अगवांजो में मुलाकात हुई